हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है Abhinav Kumar Bohre और आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज अपडेट। अपडेट क्या है? तो बेसिकली Supreme Court ने कुछ डिसीजंस दिए हैं रिगार्डिंग great indian bustard, अर्थात हमारी सोन चिड़ैया के बारे में। अक्सर इसे जो है लोकल लैंग्वेज में सोन चिड़ैया या सोन चिड़िया इस नाम से जो है वो बुलाया जाता है। साइंटिफिकली इसे जो है great indian bustard कहा जाता है। ये भारत में मिलने वाली सबसे बड़ी जो है वो बर्ड है। अभी अगर मैं आपको बताऊं तो Supreme Court का ये जो जजमेंट आया है, ये जो निर्णय आया है, ये बेसिकली great indian bustard के कंजर्वेशन अर्थात इसके संरक्षण से संबंधित है। भारत की सबसे बड़ी चिड़िया है और इसकी संख्या गिरते हुए अभी तक अपनी जो एक्चुअल नंबर था उसका 90% पार्ट इसका जो है वो संख्या जो है वो समाप्त हो चुकी है, केवल 10%। और अभी अगर मैं बताऊं तो 2008 का अपडेटेड डेटा है जहां 200 ही जीवित great indian bustard भारत में बची थी। अब इतनी खराब स्थिति के पीछे का रीजन क्या है, तो आइए इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। बट बिफोर I start ध्यान से देखिए, ये जो है ये आपको दिखाई देगा great indian bustard की कुछ इमेजेस। यहां ध्यान से देखिए, आपको स्पष्ट तौर पर ये जो है वो मेल दिखाई देगा एंड ये जो है ये फीमेल है। नाउ जरा ध्यान से देखिए, मेल और फीमेल के बॉडी साइज में सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है, इसलिए आप कह सकते हैं कि इनमें भी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म अर्थात मेल फीमेल के बॉडी साइज में पर्याप्त अंतर है। अब ये जो है ये है बेसिकली हमारी great indian bustard, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ये भारत की सबसे बड़ी बिगेस्ट बर्ड कही जाती है इंडिया की, biggest bird of India, fine. ये भारत की सबसे बड़ी बर्ड्स कही जाती है। अब यहां समझिएगा कि इस बर्ड की जो संख्या है वो लगातार कम क्यों हो रही है, पहले हम इस पर चर्चा करते हैं। और इस पर 2021 में Supreme Court का जो है एक डिसीजन आ चुका है पहले ही। अब क्या कहा गया है इस डिसीजन में, तो ध्यान से देखेंगे तो मैंने यहां पर इसे अंडरलाइन करा है। ध्यान दीजिए कि 2016 में पहले से मैटर चल रहा था और 2021 में जो इस पर 19 से केस दायर हुआ और 21 में जो डिसीजन आया उसमें एक पॉइंट कहा गया था दैट जो great indian bustard है, इसे जीबीआई के नाम से जानते हैं, जो great indian bustard है, कहा गया कि ये एक बड़ी चिड़िया है, बिग बर्ड है और इसके साथ एक प्रॉब्लम है कि इसका जो आई विजन है ये बहुत अच्छा नहीं होता। ध्यान से समझिएगा मैं क्या कह रहा हूं, इसका आई विजन चूंकि बहुत अच्छा नहीं होता, इसीलिए जो हाई हाई टेंशन की पावर लाइंस होती हैं, ओवरहेड लाइंस जिसे कहा जाता है, ये इस क्षेत्र में जहां पर इसका अभी प्राकृतिक आवास बचा है वहां पर ये इन पावर लाइन से टकराने के कारण जो है इनकी संख्या में लगातार गिरावट आ रही है। फाइन। अब यहां ध्यान से देखिए, एक बिल्कुल वो रीजन है जो तात्कालिक है, यानी कि जो गवर्नमेंट द्वारा डेवलपमेंट इनिशिएटिव करे जा रहे हैं। अभी मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा कि जो हाई वोल्टेज की पावर लाइंस हैं ये जहां पर इनका हैबिटेट है, प्राकृतिक आवास है, वहां से गुजर रही हैं और उनसे टकराने के कारण जो है प्राइमरली अभी देखा गया है कि इनकी जो है वो डेथ बढ़ी है। 2021 का ये जजमेंट था जहां पर गवर्नमेंट ने अपना आर्ग्यूमेंट रखा और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ये आया कि जो ओवरहेड जो पावर लाइंस हैं उसे अंडरग्राउंड करा जाए इस जिस एरिया में जो है great indian bustard का प्राकृतिक आवास है। अब जरा मैं आपको इसके प्राकृतिक आवास से अगर अवगत कराऊं तो ध्यान से देखिएगा, कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। यह है हमारा ग्रेट इंडिया और जो इसका प्राकृतिक आवास है अर्थात great indian bustard का जो नेचुरल हैबिटेट है ये बेसिकली एरिड और सेमी एरिड एरिया में मेनली आता है, अर्थात ये शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्र में मेनली पाई जाती है और इसका एरिया आपको मुख्यतः इस प्लेस पर दिखाई देगा। अब यहां समझिएगा, ये जो पोर्शन है इसके अलावा कुछ बर्ड्स आपको महाराष्ट्र और कुछ बर्ड्स आपको एमपी में भी देखने को मिलती हैं। तो ये मेनली इसका प्राकृतिक आवास है, ये हुआ इसका प्राकृतिक आवास। अब समझिएगा, जो प्राकृतिक आवास है ये हम कह सकते हैं मेनली राजस्थान में है और साथ में ये गुजरात में है। अब जो डिसीजन आया था सुप्रीम कोर्ट का 2021 में अर्थात 2021 में, इस डिसीजन में कहा गया कि भाई जहां जहां great indian bustard है वहां वहां पर अंडरग्राउंड, वहां पर अंडरग्राउंड जो है वो वायरिंग करी जाए। वहां पर जो डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हैं, अभी मैं आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा कि यहां पर जो है वो सोलर पावर प्लांट्स का एस्टेब्लिशमेंट चल रहा है। अब इस कारण गवर्नमेंट ने जो डेवलपमेंट इनिशिएटिव करे उससे इनकी संख्या में कमी आ रही थी। अब 2021 का ये निर्णय आया। अब जब निर्णय आ ही चुका था तब के केस में हमें क्या जरूरत पड़ी 2024 के केस की, तो यहां ध्यान से देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन तो दिया, परंतु एक दूसरा इशू जो है वो समय के साथ निकल कर आया। और दूसरा इशू क्या था तो ध्यान से देखिए, अगर मैं आपसे कहूं तो गवर्नमेंट ने जिस आर्टिकल का मैं रेफरेंस ले रहा हूं उस आर्टिकल में भी सेम चीज मेंशन है that government का अपना भी एक स्टैंड है। स्टैंड क्या है कि भाई जब 2011 में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था, माफ कीजिएगा 2021 में जब सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था, तब के समय नियर अबाउट अस्सी हजार जो है स्क्वायर किलोमीटर की बात करी गई थी कि इतना एरिया जो है वो कंजर्वेशन में आएगा। और यहाँ पूरे एरिया में जो है आप यहाँ देख पाएंगे, आर्टिकल में भी मेंशन है कि इस पूरे एरिया में जो है वो अंडरग्राउंड जो पावर लाइंस हैं उनको स्टैब्लिश करा जाएगा। परंतु ये फिजिएबल नहीं था, ये व्यवहारिक नहीं था, इस कारण जो वर्क था ये कहीं ना कहीं थोड़ा डिफरेंट मैनर में ट्रिगर हुआ। परंतु बाद में कोर्ट ने इसे जो है अभी के समय अमेंड करा और ये कहा है कि भाई देखिए, जहां पर great indian bustard मिलती है उस एरिया में तो अंडरग्राउंड ही होगा जो भी हाई पावर टेंशन लाइंस हैं उनका एस्टेब्लिशमेंट। हाँ, हम इतना कर सकते हैं कि कुछ एरियाज को प्रायोरिटाइज कर लें कि पहले वो प्लेसेस जहां पर ये बर्ड्स मेनली पाई जाती हैं वो प्लेसेस का कंजर्वेशन जरूर हो, उस एरिया में तो जो हाई पावर टेंशन लाइंस हैं ये स्टैब्लिश ना हो, अगर होती हैं तो उन्हें जो है वो रिमूव, अगर हो चुकी हैं तो उन्हें जो है वो अंडरग्राउंड कर दिया जाए। यानी कि प्राइमरली जो हैबिटेट है which is near about six thousand, ये लगभग 6000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। यहां पर तो कोर्ट का डिसीजन है कि भाई आपको इस एरिया में ध्यान रखना होगा कि जो बर्ड्स हैं वो हाई पावर टेंशन लाइन से ना टकराएं। क्लियर? अब वे अहेड हम देखें तो भाई रीजन क्या है इस सोन चिड़ैया के खत्म होने का, क्यों 90% पॉपुलेशन जो है इनकी डिक्लाइन हो चुकी है। अगर मैं आपको बताऊं तो जो सोन चिड़ैया है हमारी, इसका आईयूसीएन स्टेटस याद रखिए, अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेक श्योर आपको इसका IUCN International Union for Conservation of Nature, इसका स्टेटस याद कर लेना चाहिए। ये सी आर अर्थात क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आती है। 90% से ज्यादा इसकी जो संख्या है वो कम हो चुकी है। और अगर मैं आपसे कहूं कि इसका ये स्थिति आने के पीछे का रीजन क्या है, तो इसकी ये स्थिति आने के पीछे का मेन रीजन अगर हम चर्चा करें तो यहां ध्यान से देखिएगा, great indian bustard, ध्यान से देखिए, ये स्थिति आने के पीछे का मुख्य कारण है एक तो पहला शिकार, और सेकंड सबसे बड़ा रीजन है, सेकंड सबसे बड़ा रीजन है बेसिकली प्राकृतिक आवास की हानि।
अब यहां समझिएगा, अगर मैं आपसे कहूं कि इनका शिकार किस लिए होता था, तो एक शायद आप सभी परिचित भी हों इस बात से कि कहीं ना कहीं ऐसी अफवाहें थी या ऐसी रूढ़ी थी या कुछ प्लेसेस में ऐसा करा गया जो कि ये बताता है कि भाई बेसिकली ये जो बर्ड है ये अपने एग्स जो है ये पारस नामक पत्थर से तोड़ा करती है। और ये जो पारस पत्थर है, इस पत्थर की एक विशेषता ये होती है, ऐसा कहा जाता है कि इसकी एक विशेषता होती है कि भाई ये पत्थर जो है अगर लोहे पर लगा दिया जाए तो वो जो लोहा है वो सोने का हो जाता है, ऐसा कहा जाता था। तो कई स्थानों पर इस चिड़िया को पकड़ा गया और इसीलिए पकड़ा गया कि भाई अगर ये कभी अपने अंडे दे और उन्हें फोड़ने का प्रयास करे तो वो पारस पत्थर ढूंढ लेगी और उस पारस पत्थर से हम लोहे को सोने में बदल देंगे। ऐसी कुछ जो है अफवाहें थी, ऐसी कुछ जो है रूढ़ी थी, ऐसी कुछ जो है वो क्षेत्रों में चर्चाएं थी। इस कारण जो है इसका बहुत बड़े स्तर पर शिकार हुआ। एक पॉइंट तो ये हुआ, और दूसरा पॉइंट है भाई कि इसके प्राकृतिक आवास का बहुत बड़े स्तर पर जो है वो विनाश हुआ है। अगर मैं आपको स्पेसिफिकली बताऊं तो याद रखिए कि गुजरात और राजस्थान के एरिया में जो गवर्नमेंट ग्रीनरी प्रोजेक्ट चला रही है, अर्थात जो हरित कार्यक्रम चलाया जा रहा है, या हम कह लें प्राकृतिक आवास की क्षय होने के पीछे का मुख्य कारण भी यही है कि सरकार के द्वारा इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट से जो मरुस्थल नेशनल पार्क वाला एरिया है या फिर मरुस्थलीकृत एरिया है राजस्थान का, कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देता है। इस प्रकार से ये वाले एरिया में अगर मैं कहूं तो ये अरावली का पोर्शन है और ये पूरे एरिया में हमने जो है ग्रीनरी प्रोजेक्ट को प्रमोट कर रखा है, जिस कारण इस बर्ड की संख्या में लगातार कमी आई है। फाइन। और ये भी याद रखिएगा कि ये एरिड और सेमी एरिड एरिया में रहती है, इस कारण भी जो है वो संख्या में कमी हमें देखने को मिली, क्योंकि विकास कार्यक्रम के तहत हमने जो है वो इस एरिया में ग्रीन बेल्ट को प्रमोट करा। आई थिंक आपके लिए वीडियो इंफॉर्मेटिव रहा होगा। आपको जो मैंने जानकारी दी ये आपके लिए वैल्यूफुल रही होगी। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो याद रखिएगा StudyIQ के जो P2I बैचेस हैं ये लॉन्च हो चुके हैं। 29 मार्च से क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। प्रीलिम्स टू इंटरव्यू तक का ये बैच है, वन स्टेप सोल्यूशन है आपकी UPSC की जर्नी का। इस उम्मीद के साथ कि मैं आप सभी को इन आने वाले बैचेस में देखने वाला हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।